Hello my YouTube family, welcome back to my channel, myself Ankita. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही अमेजिंग सा आइडिया शेयर करने वाली हूँ जो कि आपको बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है अपकमिंग गरबा नाइट्स और अपकमिंग फेस्टिवल और वेडिंग सीजन्स के लिए। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि आप अपनी किस तरीके से पुरानी कोई भी साड़ी है या पुरानी ऐसी साड़ी जो आप नहीं पहनते हैं उसे आप अब टोटली कन्वर्ट कर सकते हैं लहंगे में। फ्रेंड्स, इसको किस तरीके से आपको ड्रेप करना है, इसको किस तरीके से आपको स्टाइल करना है, वो सभी मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी। और सो फ्रेंड्स, कई बार फेस्टिवल्स में ना और या वेडिंग सीजन्स में हर बार हम एक नया आउटफिट ख़रीदें ये ज़रूरी बिल्कुल नहीं होता है। हम अपने पुराने आउटफिट को भी रीयूज़ करके उसे नया लुक दे सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज यहाँ पर मैं अपनी एक बहुत ही सिंपल सी प्लेन साड़ी को यूज़ करके एक फुल lehnga look create कर रही हूँ। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होगा, क्योंकि उन्हीं और इस आउटफिट में मैंने थोड़े बहुत चेंजेस करके, लाइक हम किसी भी अपने साड़ी या ब्लाउज़ को मिक्स एंड मैच करके एक दुपट्टा ऐड करके उसको एक कंप्लीट लुक दे सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम यही सब देखेंगे। तो चलिए बहुत ज़्यादा बातें नहीं करूँगी, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगता है आपको तो एक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, और बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
सो फ्रेंड्स, इस साड़ी को हम ड्रेप करेंगे एक मैक्सी स्कर्ट पे। आप इसे lehnga स्कर्ट भी कह सकते हैं। ये मैंने गोल्डन कलर का चूज़ किया है। आपके पास अगर गोल्डन कलर नहीं है तो आप दूसरा कलर भी चूज़ कर सकते हैं, बट आप प्रेफर गोल्डन कलर कीजिएगा। Now next जो है ये मैं साड़ी ले रही हूँ। ये बहुत ही सिंपल सी पतली सी शिफॉन की आपने साड़ी देखी होगी, बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं आती है। इस तरह की साड़ीज़ आपको मिक्स शिफॉन है, प्योर शिफॉन नहीं कहेंगे। आपको सिंपल पतले से बॉर्डर वाली साड़ियाँ ये आपको मार्केट में अवेलेबल होंगी, आपके पास पड़ी भी होंगी। मेरे पास बहुत सारी इस तरह की साड़ियाँ थी, एक रेड कलर में थी, एक this colour blue colour में है। सो, मैं इस टाइप की साड़ीज़ को, क्योंकि इसमें कोई भी वर्क नहीं होता, किसी तरीके का बॉर्डर बहुत हैवी नहीं होता है, इसमें आप और एक्स्ट्रा कुछ लगवा नहीं सकते। सो, ऐसी साड़ीज़ को मैं मोस्ट ऑफ the time ऐसे यूज़ करती हूँ स्कर्ट के ऊपर ड्रेप करके एज अ lehnga। सो, इसको आपको क्या करना है ना, पतली पतली सी प्लीटेड बन प्लीट्स को बना करके और अपने स्कर्ट में टक इन करते जाना है। और क्योंकि इसका जो फ्लो होता है साड़ी का बहुत अच्छा होता है, तो ये अपने आप आपको एक कंप्लीट ड्रेप करने के बाद एक पूरा कंप्लीट lehnga का लुक देने लगेगा। देखिए जैसे मैंने सिंपल सी प्लीट्स बना करके इसको ड्रेप कर लिया है और अब ये देखिए पूरा एक ब्लू कलर के लहंगे की तरह दिखने लगा है। और क्योंकि बेज स्कर्ट में इस बेज कलर में इसलिए आपको प्रेफर करने के लिए कह रही थी क्योंकि ये आपके हर साड़ी के अंदर अंडर स्कर्ट की तरह बहुत अच्छे से काम करता है। नाउ अब ये दुपट्टे की बारी आती है तो मैं आपको बता दूं कि दुपट्टा नहीं है, ये मेरी एक साड़ी का हाफ एंड हाफ साड़ी का बॉर्डर वाला पल्लू वाला पोर्शन है, उसको मैंने कट करके एक ओवर स्कर्ट बनाया था, उसका ये पल्लू वाला पोर्शन था क्योंकि पिंक शेड में था ये, तो मैंने इसको एज अ दुपट्टा लिया था और मतलब देखने में बहुत अच्छा लग रहा था फ्रेंड्स। इसका लेस वर्क बहुत अच्छा है, सो दैट्स वाई मैंने इसको इसमें इस लहंगे के साथ ब्लू कलर के साथ इसको पेयर किया क्योंकि सिंपल साड़ी थी हमारी, सिंपल सा ब्लाउज़ था, तो मैंने सोचा कुछ हैवी लेस में मैं इसको, इस दुपट्टे को यूज़ कर लेती हूँ। अब आपको इसमें देखिए, ये मैंने दुपट्टा भी यहाँ पर यूज़ कर लिया है और ये एक कंप्लीट लहंगे की तरह दिखने लगा है। मैं नहीं कह रही हूँ आपके पास अगर सेम टू सेम साड़ी हो तभी आप इस तरीके का आ, कुछ बना सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, बट आपके पास कोई भी हल्की साड़ी है जो कि इस तरीके से ड्रेप हो जाए, आपको लग रहा है आप रीयूज़ कर सकते हैं, तो आप रीयूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। ये आइडिया आपके लिए बहुत यूज़फुल होगा friends upcoming festival specially garba nights के लिए। ये देखिए इसमें इतना फ्लेयर है, कोई भी कलर का आप इसमें मिक्स एंड मैच कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। बहुत ही प्यारा इसमें आप देखिए फ्लेयर कितना अच्छा लग रहा है, लग रहा है बहुत सारी कलियों वाला lehnga आपने पहना हुआ है। So this is my final look. I hope you all like this video. अगर पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो के लिए इतना ही। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द। तब तक अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। Till then bye bye.